हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome to our YouTube channel learn with Rakesh Yadav. काफ़ी लोगों का ये प्रश्न रहता है कि vegetarian और vegan में अंतर क्या है। तो चलिए आज जो ये दो टर्म है उसको समझते हैं। जो vegan लोग होते हैं वो कभी नहीं चाहते कि उनकी वजह से किसी जानवर को कष्ट पहुंचे या उनको कष्ट पहुंचाया जाए या उन जानवरों की हत्या की जाए। इनके आए हुए खाने में किसी एनिमल प्रोडक्ट या फिर डेयरी प्रोडक्ट का यूज नहीं होता। पर ये जो उनकी सोच है वो सिर्फ खाने तक ही सीमित नहीं रहता। उनका जो पूरा लाइफ स्टाइल है वो इस बात पे इंस्पायर्ड रहता है कि उनकी जो डेली लाइफ की जो ज़रूरत की चीज़ें हैं उसके लिए भी किसी जानवर को कष्ट नहीं पहुंचाया जाए या मारा जाए। ये सब लोग leather belt, leather shoes, wool, silk, यहाँ तक कि हनी का भी इस्तेमाल नहीं करते। vegan लोगों का मानना है कि हम अगर अपने खाने में या फिर डाइट में प्रोटीन्स और फूड्स और विटामिन्स के लिए किसी एनिमल या फिर dairy product like cow cow milk, goat milk, buffalo milk का यूज करते हैं तो ये जानवरों के प्रति क्या है, निर्दयता या फिर क्रूअल है। तो आप सब लोग सोचेंगे कि ये क्रूअल कैसे हुआ, हमें तो चिकन खानी है हम खाएंगे, हमें तो मछली खानी है हम खाएंगे, हमें तो गाय या भैंस का दूध पीनी है हम पिएंगे। पर नहीं, vegan लोगों का मानना है कि गाय या भैंस का दूध पीना ये सब उनके ऑफ, ये सब जो है ये उनके ऑफ स्प्रिंग के लिए है, मीन्स गाय या भैंस के बच्चों के लिए है। तो आप सोचेंगे vegan लोग दूध नहीं पीते हैं क्या? पीते हैं, बिल्कुल पीते हैं, पर वो डायरी वाला नहीं, वो सोया मिल्क पीते हैं, वो क्या बोलते हैं कोकोनट मिल्क पीते हैं, वो आलमंड मिल्क पीते हैं, यहाँ तक कि वो पनीर का भी यूज करते हैं। पर वो किस का पनीर का यूज करते हैं? सोया मिल्क पनीर का यूज करते हैं, कोकोनट मिल्क पनीर का यूज करते हैं, आलमंड मिल्क पनीर का यूज करते हैं। तो आशा करते हैं आप लोग समझ गए हो कि वेज vegan hota kya hai. और हमारा नेक्स्ट है vegetarian. तो vegetarian में, जिस vegetarian का हिंदी में अर्थ होता है शाकाहारी। vegetarian लोग किसी धार्मिक वजह से भी vegetarian होते हैं या इस वजह से से भी vegetarian होते हैं कि मेरी वजह से किसी जानवर का कत्ल न हो। vegetarian लोग अपने खाने में किसी भी तरह का मांस नहीं खाते और अंडा भी नहीं खाते। उनके डाइट में जनरली दूध, दही, मक्खन, पनीर, हरा सब्जी, दाल इत्यादि होता है। मैं आशा करता हूँ कि इन दोनों टर्म की डिफिनेशन क्लियर है। अगर आप इसमें कुछ ऐड करना चाहते हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।